नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सभी? आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में क्लासेस में। आज हम पढ़ेंगे क्लास नौवीं का गणित सेक्शन का कार्यपत्रक नंबर साठवां। इसमें हम पढ़ेंगे वृत्त पाँचवें, इसका वृत्त का पांचवा पार्ट पढ़ेंगे आज हम लोग। आज हम इसमें चक्रीय चतुर्भुज के बारे में जानेंगे कि उसके वो किस प्रकार का दिखता है और उसके कुछ जो उनके गुण हैं उनके उनको हम जानने की कोशिश करेंगे। ये जो कार्यपत्रक है पच्चीस नवंबर 2020 का है, क्लास नौवीं का। देखिए इसको समझने की कोशिश करते हैं हम लोग। सबसे पहला आपको शॉर्ट में बताएं अगर कि चक्रीय चतुर्भुज क्या होता है। एक ऐसा चतुर्भुज होता है ये जिसके कि चारों कोण वृत्त पर स्थित हो जाए, ठीक है। ये चारों कोण क्या हो जाए, वृत्त पर स्थित हो जाए। तो ये हमको समझ, जैसे फिगर हमको दे रखा है, ये एक चक्रीय चतुर्भुज है, ये एक चक्रीय चतुर्भुज है। किस तरीके से कि इसमें हम क्या समझ सकते हैं कि एंगल डी जो है ये वक्र पर स्थित है, ये ये एंगल ए भी इसको टच कर रहा है, छू रहा है, एंगल बी भी टच कर रहा है और एंगल सी भी टच कर रहा है। तो जब चारों कोण चतुर्भुज के वृत्त को टच करें तो वो क्या कहलाएगा, चक्रीय चतुर्भुज कहलाएगा। बहुत सिंपल सा इसमें ये चीज़ समझने का था। अब देखिए इसके ऊपर कुछ जो इनके एक इसका रूल जो है वो समझने की कोशिश करते हैं। मान लीजिए कि ये मैंने एक वृत्त बनाया और इसके अंदर मैं बनाने जा रहा हूँ ये चतुर्भुज। ये इस तरीके से कुछ मैंने चतुर्भुज हमने बना दिया, ठीक है। ये एक चतुर्भुज बन गया। तो इसके जो कोण बनेंगे, कौन कौन से कोण, एक एंगल ये वाला कोण, ये मैंने मान लिया ए कोण, ये मैंने मान लिया बी कोण, ये मैंने मान लिया सी कोण और ये मैंने मान लिया डी कोण। तो ये तुम्हारा क्या बन गया, चक्रीय चतुर्भुज बन गया। क्या बन गया ये, चक्रीय चतुर्भुज बन गया। इसके कुछ लेकिन गुण होंगे, वो गुण हमें समझने पड़ेंगे। गुण क्या क्या होंगे कि इनके आमने सामने के जो कोण होंगे उन दोनों का कोण का जोड़ कितने का होगा, हमेशा 180 का। देख समझते समझते हैं, जैसे कि यहाँ पर अगर मैं आमने सामने का कोण देखूँ तो क्या क्या बना रहा है। यहाँ पे आमने सामने एक ए और सी है और एक डी और बी है। तो इसका मतलब एंगल ए, कोण ए और एंगल सी, इन दोनों की वैल्यू 180 आनी चाहिए। उसी तरह angle B plus angle D, ये अपने पास 180 आनी चाहिए। बस ये चीज़ हमको चक्रीय चतुर्भुज में समझने की चीज़ें हैं। इसके ऊपर बस क्वेश्चन हमको समझने पड़ेंगे। ये दोनों के अंदर ये समझाने की कोशिश की है। इस सेक्शन के अंदर जिसको मैंने अभी गोला मारा है, इस सेक्शन के अंदर अभी हमको एक एक्टिविटी समझाने की कोशिश की जा रही है और इस एक्टिविटी सम, एक्टिविटी के द्वारा हमें ये समझाया जा रहा है कि इनके आमने सामने का जोड़ हमेशा 180 का होता है। तो किस तरीके से है कि इन्होंने एक, एक क्या करवाया, एक चतुर्भुज बनवाया।
एक वृत्त बनवाया और वृत्त के अंदर एक चतुर्भुज हमसे कटवाया है। कटवा करके जब हम उसके, जब हम उसके एंगल को जब नापेंगे तो हमको इनके आमने सामने के कोण का जोड़ हमेशा 180 डिग्री मिलेगा। बहुत सिंपल से इसको ये आसानी से इसको समझा रखा है। देखिए यहाँ से क्या भी रखा है कि यदि किसी चतुर्भुज के सम्मुख कोणों, सम्मुख मतलब आमने सामने के सम्मुख कोणों के युग्म को का योग 180 हो तो चतुर्भुज चक्रीय भी होता है। इसका मतलब कि अगर आ, कहीं पे अगर हम लोग ये प्रूफ कर पाए कि आमने सामने के कोण क्या हो जाए 180 डिग्री बन जाए, तो वो भी एक चक्रीय चतुर्भुज हम लोग कह सकते हैं, समझ सकते हैं। और देखिए एक क्वेश्चन दे रखा है, पहला प्रश्न। पहला प्रश्न हमको ये समझाने की कोशिश की जा रही है। देखिए इस पहले प्रश्न में हमको क्या बताया जा रहा है, पहले प्रश्न में इसका डायग्राम बनाता हूँ, उसके बाद आपको समझाता हूँ। तो ये पहले प्रश्न का हमारा डायग्राम दे रखा है। इसके अंदर मुझे ये बता रखा है कि एक ए बी सी डी है, ए बी सी डी एक चक्रीय चतुर्भुज है जो कि एक, जो कि एक चतुर्वृत्त के अंदर चतुर्भुज है, ठीक है। इसके, जिसके विकर्ण एक बिंदु ई पर प्रतिच्छेद करते हैं, ये ई पर क्या आ रहे हैं, ई ये वाला था एंगल कि इसके ऊपर ये टच कर रहे हैं दोनों के दोनों इसके जो विकर्ण है। यदि डी बी सी की वैल्यू हमको दे रखे सत्तर डिग्री, ये डी बी सी ये वाली वैल्यू हमको सत्तर डिग्री दे दी है और बी ए सी की वैल्यू तीस डिग्री, तो बी ए सी की वैल्यू हमें तीस डिग्री दे दी है। तो हमें निकालना है बी सी डी की वैल्यू। बी सी डी ये, ये वाला जो एंगल है जो कि रेड से कर रहा हूँ मैं, ये वाला एंगल हमें निकालना है, इसकी वैल्यू बतानी है इसकी कितना का निकलेगा। देखिए बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है। हमको इसमें जो हमने पीछे के चैप्टर में, पीछे के कार्यपत्रक में पढ़ा है उसको तो समझना पड़ेगा। हमने क्या समझने की कोशिश की थी कि जैसे दोबारा बताता हूँ मैं, जैसे कि ये क्या है, त्रिभुज है, ये उसका केंद्र हो गया, और ये हमने एक दो त्रिभुज बनाएंगे अगर इनमें इस तरीके से दो चाप पे बनाएंगे, मतलब एक चाप के द्वारा दो त्रिभुज बनाएंगे कि इस तरीके से एक चाप पे। देखिए जैसे कि ये वाला एक कोण है, ये वाला एक कोण है, इन्हीं दोनों कोणों से ही दोनों क्या जा रहे हैं, दोनों निकल रहे हैं, दोनों त्रिभुज निकल रहे हैं, दोनों कोण निकल रहे हैं। तो ये जो चाप है ये क्या है, दोनों का सेम चाप है, दोनों के लिए सेम चाप है, ये कोई अलग-अलग चाप तो है नहीं। तो ये क्योंकि दोनों के लिए एक ही, एक ही तरह का चाप है, तो क्या हो जाएगा इसमें ये वाला एंगल जो कि एंगल वन माना है मैंने, और ये वाला एंगल एंगल टू, तो एंगल वन जो हो जाएगा एंगल टू के बराबर, बस इतना समझना था, ठीक है। तो इसी, इस क्वेश्चन में हमें यही चीज़ हमें यूज़ करना पड़ेगा, हमें इसका प्रयोग करना पड़ेगा। देखिए किस तरीके से अब देखिए बी सी का एक चाप है, बी सी के एक चाप में ये बी के सार द्वारा ही ए बी ए सी एक कोण बन रहा है और बी डी सी एक कोण बन रहा है। तो ये दोनों कोण जो होंगे क्या हो जाएंगे, दोनों के दोनों बराबर, मतलब ये भी हमारा 30 डिग्री का ही बन जाएगा। तो यहाँ से हम लोग ये कह सकते हैं कि बी ए सी की value angle B D C के वैल्यू जिसको 70 डिग्री का है, जो कि सॉरी 30 डिग्री का है, इसके बराबर ये वैल्यू हमारी आ जाएगी, 30 डिग्री के बराबर आ जाएगी। क्यों आ जाएगी, तो हमें बताना है कि जीवा से बने हुए वृत्तखंड के कोण बराबर होते हैं, कि एक ही जीवा से दो वृत्तखंड क्या हो जाएंगे, बराबर हो जाएंगे। तो ये चीज़ हमें इसमें रीज़न लिखनी पड़ेगी। जब अगर ये 30 डिग्री का बन जाएगा तो अब देखिए बहुत सिंपल सा क्वेश्चन बन गया। एक त्रिभुज आपको दिख रहा होगा, कौन सा त्रिभुज, बी डी सी त्रिभुज। इस त्रिभुज के अंदर एक कोण मेरे पास है एंगल बी, मान लीजिए एंगल बी है, एक एंगल डी है और एक एंगल सी है। एग्जैक्ट तो ये नहीं मिलेगा, उसको नाम लिखना पड़ेगा हमको, या एक दो तीन मान के हम भी कर सकते हैं। इन तीनों कोणों का जोड़ कितना हो सकता है, 180। क्यों कि त्रिभुज के सारे कोणों का जोड़ कितना होता है, 180 होता है। तो ये चीज़, तो एंगल बी की वैल्यू मुझे माने 70 डिग्री दी हुई है, एंगल डी की वैल्यू हमने अभी निकाल ली 30 डिग्री, और प्लस एंगल सी की मुझे वैल्यू निकालनी ही है, जो कि अस्सी टोटल मिलकर एक सौ अस्सी हो गया। 70 प्लस 30 कितना हो गया, 100 degree plus angle C is equal to 180। इसका मतलब मुझे यहाँ से जो, ये जो वैल्यू मिल गई कौन सी, बी सी डी की वैल्यू मिल गई 80 डिग्री की मिल गई, जब मैं इसको माइनस कर दूंगा। तो इस तरीके से इसको हम लोग कर सकते थे। B D B C D की वैल्यू 180 में से हम लोग इसको 100 को माइनस करेंगे 80 डिग्री का मिल जाएगा। तो ये इस तरीके के क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन है हमारा। अब इस क्वेश्चन दूसरा क्वेश्चन हम समझेंगे, इसका डायग्राम बना के मैं बताता हूँ। नहीं इतना सा बस ये क्वेश्चन हमें दे रखा है। क्वेश्चन नंबर कौन सा ये टू क्वेश्चन। तो इसको कैसे समझेंगे हम लोग, हमें निकालना है, हमें दे रखा है एक तो पी क्यू आर की वैल्यू 80 डिग्री ये दे रखी है, और हमें जो वैल्यू की निकालनी हो ए एस आर की वैल्यू ये वाली एंगल, ठीक है। कैसे निकाल सकते हैं, इसके साथ में जो ये एंगल है इसको मान लीजिए एक बार वन, क्यों मानना, ताकि क्योंकि हम जानते हैं कि ये कौन सा, पहले तो चतुर्भुज है, चक्रीय चतुर्भुज, चक्रीय चतुर्भुज के आमने सामने के कोण का जोड़ कितना होता है 180। इसका मतलब मैं कह सकता हूँ कि angle one plus angle Q is equal to 180 degree होना चाहिए। तो इसका रीज़न जो हम लोग लिखेंगे, कारण जो लिखेंगे वो लिखेंगे क्योंकि चक्रीय चतुर्भुज में आमने सामने सम्मुख कोण क्या होते हैं, 180 डिग्री का जोड़ होता है, ठीक है। तो यहाँ से हम एंगल वन की वैल्यू क्या आ जाएगी नहीं पता, तो एज it is छोड़ देना ऐसे ही। एंगल क्यू की वैल्यू 80 डिग्री दे रखी है तो इज इक्वल टू एक सौ अस्सी हो गया। यहाँ से हम लोग एंगल वन की वैल्यू कितनी निकाल लेंगे, 180 में से 80 चला गया, मतलब 100 डिग्री का हमारा ये बन गया। अभी एंगल वन आया है, अब उसके हमको निकालना उसके ऊपर वाला, तो क्योंकि एक ए एस पी मिलके क्या बना रहा है, एक पूरी लाइन बना रही है, मतलब एक, तो मैं कह सकता हूँ अगर मैं ऊपर वाले को, चलिए ऐसे मान लेते हैं कि A S P plus angle one एक सौ अस्सी ये भी होना चाहिए। क्यों? क्योंकि ये रैखिक युग्म बना रहे हैं। रैखिक युग्म मतलब लाइन का तो टोटल कोण कितने का होता है, 180 डिग्री का ही होता है, ठीक है। तो ए एस पी की वैल्यू मुझे निकालनी है तो इसको हम लोग ऐसे ही छोड़ देंगे। एंगल वन की वैल्यू मुझे 100 डिग्री मिल गई, इज इक्वल टू एक सौ अस्सी। यहाँ से हम लोग ए एस पी की वैल्यू क्या लिख सकते हैं फिर, 180 माइनस सौ मतलब कि 80 डिग्री की। तो ए एस पी की वैल्यू यहाँ से हमको 80 डिग्री की मिल जाएगी, ये इसका आंसर जाएगा। ये हम देख, ये रहा हमको इसका आंसर दे रखा है, सॉरी ए एस पी नहीं है, सॉरी ये ए एस आर है। ए एस आर की वैल्यू हमको यहाँ से एक 80 डिग्री की मिल जाएगी। तो इस तरीके से हम लोग इस क्वेश्चन को कर सकते थे, बिल्कुल सिंपल सा था। हमको बस जो हमने पहले स्टार्टिंग में जो रूल पढ़ा है उसी को समझना पड़ेगा। देखिए ये हमें एक प्रश्न दे रखा है, पहला प्रश्न, पहले प्रश्न का फिगर कुछ इस तरीके का दे रखा है कि ए बी सी डी क्या है, चक्रीय चतुर्भुज है। इसमें ए सी और बी डी विकर्ण है दोनों। हमें डी बी सी की वैल्यू, डी बी सी की वैल्यू हमें ये वाली जो वैल्यू दे रखी है, ये हमें दे रखी है 55 डिग्री की, ये 55 डिग्री का हो गया। अगली वैल्यू बी ए सी की वैल्यू, ये वाली वैल्यू हमें दे रखी है 45 डिग्री की। हमें जिसकी जो वैल्यू निकालनी है वो है B C D, B C D ये वाली वैल्यू हमें निकालनी है। हमने अभी शायद से ऐसा ही क्वेश्चन अभी हमने ऊपर भी किया है, जो कि प्रश्न में हमने ऊपर जो हमें बना के दिखा रखा है। देखिए इसको भी दोबारा वैसे देख लेते हैं सॉल्यूशन में किस तरीके से क्वेश्चन बनेगा। देखिए बी सी एक चाप है और इस बी सी के द्वारा में दो त्रिभुज हमको दो कोण बनते हुए दिखेंगे। कौन कौन से, एक तो बी ए सी का कोण जो कि 45 डिग्री दे रखा है और बी डी सी का कोण जिसके जो कि हमें ये मान लिया मैंने ये वाला, ठीक है। तो ये दोनों कोण यहाँ से बराबर हो जाएंगे। हमने पहले के कार्यपत्र में हमने यही चीज़ पढ़ी थी, ठीक है। तो यहाँ से हम लोग ये कह सकते हैं कि angle B A C is equal to हो जाएगा हमारा एंगल बी डी सी के बराबर, जो कि 45 डिग्री का ही हो जाएगा, ठीक है। अगर मेरे पास ये चीज़ आ जाती है, अगर मेरे पास ये चीज़ आ जाती है तो एक त्रिभुज हमें दिख रहा है बी डी सी में। इस बी डी सी में एक तो मुझे देखिए एंगल बी दिख रहा है plus angle B D C दिख रहा है और एक एंगल बी सी डी दिख रहा है। इन तीनों का मिल गुण मिलके कितना हो जाएगा 180, क्योंकि एक त्रिभुज बना रहे हैं हम और त्रिभुज के सारे कोण का जोड़ कितना होता है 180। एंगल बी मुझको यहाँ से हम लोग निकाल सकते हैं कितने का, 55 डिग्री का, जो ही मुझे दिया हुआ था। एंगल बी डी सी की वैल्यू हमने ऊपर से निकाल ली जो कि है पैंतालीस डिग्री का। और मुझे बी सी डी की वैल्यू तो निकालनी ही है, इसको हम टोटल लिख देंगे 180 के बराबर। अब हमारे पास 45 और पचपन कितना हो गया, 100 डिग्री का हो गया। अगर ये 100 डिग्री तो अगर बी सी डी की वैल्यू कितनी होगी अपने पास, 180 डिग्री की बन जाएगी। और यहाँ से हम लोग एंगल बी सी डी की वैल्यू कितना निकाल लेंगे, 180 में से माइनस सौ गया तो यहाँ से हम लोग इसकी वैल्यू 80 डिग्री के हम लोग निकाल लेंगे। इस तरीके से हमारा क्वेश्चन बन के सॉल्व हो जाएगा। इस तरह से इसका सॉल्यूशन होगा। बहुत सिंपल से ये हमने क्वेश्चन, पहला प्रश्न जो हमने सीखा था अभी, यही वाला प्रश्न था, बस इसकी वैल्यू को चेंज किया गया, बस इतना ही। अगला जो क्वेश्चन है उसको देखते हैं ज़रा। देखिए दूसरा प्रश्न का जो चित्र है वो इस तरीके का है, ठीक है। इसमें हमें एंगल क्यू की वैल्यू हमें पैंसठ डिग्री दे रखी है, मतलब ये वाली वैल्यू हमें पैंसठ डिग्री की दी हुई है। उस तरफ फिर एंगल आर की वैल्यू भी दोबारा हमें पैंसठ डिग्री की ही दी हुई है, ये भी वैल्यू हमें पैंसठ डिग्री की ही दी हुई है, ठीक है। हमें जो वैल्यू निकालनी है एंगल पी और एंगल एस की निकालनी है, मतलब मुझे एंगल वन और एंगल टू दोनों की वैल्यू निकालनी है। बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, जो हमने दूसरा जो क्वेश्चन पढ़ा उस प्रकार से हम इसको कर सकते हैं कि हम क्या जानते हैं, एक चक्रीय चतुर्भुज के आमने सामने के कोण क्या होते हैं, 180 का होता है दोनों को मिला करके। तो इस तरीके से हम लोग कह सकते हैं कि एंगल वन और प्लस एंगल आर, ये दोनों मिलके 180 का होना चाहिए। तो एंगल वन की वैल्यू तो है नहीं है, इसको ऐसे ऐसे ही रख देंगे, और एंगल आर की वैल्यू हमको पैंसठ डिग्री दी हुई थी, तो 180 का टोटल ये बनना चाहिए। तो यहाँ से अगर एंगल वन की वैल्यू निकालूँ तो 180 में से पैंसठ क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, तो कितने का आंसर आ जाएगा, 115 डिग्री का आंसर आ जाएगा। उसी तरह अगर मैं इस बार एंगल टू और प्लस एंगल क्यू की वैल्यू निकालूँ दोबारा से, दोबारा वही रूल लगेगा कि आमने सामने के कोण 180 का होता है। एंगल टू तो हमें पता ही नहीं है, और प्लस एंगल क्यू कितने का हो गया, पैंसठ डिग्री का, दोनों मिलके 180 का हो गया। तो एंगल टू यहाँ से भी 115 डिग्री का ही बन जाएगा। तो इस तरीके से हम इस क्वेश्चन को कर सकते थे। ये इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन हो गया पूरा पूरा। बिल्कुल सिंपल सिंपल क्वेश्चन थे। हमने चक्रीय जो हमने पढ़ा वो था चक्रीय चतुर्भुज। इसमें हमने ये जाना कि इनके जो चारों जो कोण होते हैं चतुर्भुज के, वो वृत्त पर लाई करते हैं, वृत्त पर होते हैं इनके, ठीक है। और इनके आमने सामने के जो कोण होते हैं वो 180 डिग्री का बनाते हैं दोनों को जोड़ करके। बस इतना था और हमने चार क्वेश्चन देखे इसके ऊपर। तो आज के लिए इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करिएगा, अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया अभी तक तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और इसको शेयर भी ज़रूर करिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचे, उनका फ़ायदा हो सके, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही। तो stay safe and stay healthy. Thank you.